नमस्कार, HCN News में स्वागत है। मैं हूं नीतीश पाठक। कहते हैं कि चोरी करने के लिए भी दिमाग होना चाहिए। अगर दिमाग ही नहीं होगा तो कुछ नहीं कर पाओगे। चोरी हो या कुछ भी, दिमाग और प्लान की आवश्यकता बहुत जरूरी होता है। नहीं तो भैया पकड़े जाने पर जेल तो होगी ही, लेकिन उससे पहले दम भर कुटाई होगी। ऐसा ही कुछ प्लान किया हुआ चोरी का वारदात राजस्थान के जयपुर से आया है। ऐसी वारदात सामने आया है कि आप सुनकर दंग रह जाएंगे। जयपुर में चोरी करने से पहले चोरों ने सराफत दिखाई। उससे पहले चोरों ने 90 लाख रुपए का एक प्लॉट खरीदा, फिर उसके बाद चोरी की। है ना अजीब बात? तो चलिए समझते हैं आखिर क्या है पूरा मामला। जयपुर के वैशाली नगर थाने इलाके की है, जहां शहर के मशहूर hair transplant doctor Sunit Soni का घर है। डॉक्टर सोनी ने अपने घर में बेसमेंट में चांदी से भरा बॉक्स रखा हुआ था, लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि चोरों को यह बात कैसे मालूम हुई। इससे भी ज्यादा हैरत की बात यह होती है कि चोरों ने चोरी करने से पहले किसी तरह का जाल बिछाया। सबसे पहले तो चोरों ने डॉक्टर के घर से सटा एक प्लॉट खरीदा, वो भी 90 लाख रुपए में। उसके बाद काम करवाने के बहाने 3 महीने में 15 फीट गहरी और 20 फीट लंबी सुरंग बनाई, ताकि वह डॉक्टर के घर के बेसमेंट तक जा सके और चोरी की घटना को अंजाम दे सके। डॉक्टर सोनी ने 3 महीने पहले ही चांदी का बॉक्स अपने बेसमेंट में रखा था। अभी कुछ दिन पहले जब उन्होंने बेसमेंट में जाकर चेक किया तो डॉक्टर का होश उड़ गया। चोरों ने बॉक्स को कटर से काटा और उसे ले गए। वहां 2 अन्य बॉक्स भी पड़े थे जो खाली थे। इसके बाद चोरी की सूचना पुलिस को दी गई। हालांकि चांदी के बॉक्स में कितने गहने थे इसकी कोई भी जानकारी डॉक्टर सोनी ने अभी तक पुलिस को नहीं दी है और पुलिस भी स्पष्ट रूप से कुछ नहीं बोल रही है। एसपी रॉय सिंह बेनीवाल का कहना है कि इस गिरोह में 2 या 3 से अधिक लोगों के शामिल होने का अंदेशा है। डॉक्टर के करीबी लोग भी इसमें शामिल हो सकते हैं, क्योंकि उन्हें अच्छे से पता था कि घर के बेसमेंट में चांदी का बॉक्स कहां रखा है। इस पूरे मामले में पुलिस ने कुछ संदिग्ध लोगों को भी हिरासत में लिया है। पुलिस का दावा है कि जल्द ही पूरे मामले का खुलासा किया जाएगा। इस पर आपकी क्या राय है? आप अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहें HCN News. शुक्रिया।